क्रीम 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 ह्रीं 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 हुं हं हं दक्षिणा कालिके क्रीम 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 ह्रीं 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 हुं हं हं स्वाहा। माँ दक्षिणा कालिके नमः। प्रसन्न वरदो भव, प्रसन्न वरदो भव, प्रसन्न वरदो भव। Siddh Sadhak Parivar के इस चैनल में आपका स्वागत है। चैनल में गुप्त से गुप्त दुर्लभ साधनाएं चल रहे हैं, जानने योग्य बातों पर चर्चाएं भी होते आ रहे हैं, साथ ही साथ शक्तिशाली से अति तीव्र शक्तिशाली टोटके भी दिए जा रहे हैं। तो आज के इस साधना वाले कड़ी में हम बात करेंगे तथा सावधानी सहित पूर्ण साधना विधान देंगे शत्रु बाधा भस्मीभूत करने वाली jwalamalini tantra साधना के विषय में। आप यह साधना को कालाष्टमी में कर सकते हैं अथवा किसी भी शनिवार की रात्रि को इस महत्वपूर्ण साधना को संपन्न कर सकते हैं। और उसे एक बार नहीं, हम तो कहेंगे इसको बार बार संपन्न करते रहना चाहिए। ये एक महत्वपूर्ण साधना है जीवन का। अब सा, साधना विधान के विषय में बात करते हैं। साधना प्रारंभ करने से पूर्व साधना सामग्री को पहले से ही आप एकत्र करके रख लें, जिसमें कुमकुम, अक्षत, घी का दीपक, पुष्पहार तथा ज्वालामालिनी यंत्र, गुरु चित्र, जहाँ से आपने गुरु दीक्षा लिए हों वो आपने वो गुरुदेव जी का चित्र तथा ज्वालामाला। याद रहे, यंत्र एवं माला दोनों प्राण प्रतिष्ठित होने चाहिए। अब साधक का मुख उत्तर दिशा की ओर होना चाहिए और पीले आसन का प्रयोग इस साधना में आप अवश्य करें। अब इस प्रकार साधना सामग्री को एकत्र करने के पश्चात साधक स्नान आदि से निवृत्त होकर पीली धोती पहनकर और ऊपर से जहाँ से आपने गुरु दीक्षा लिए हो वो आपको आप उसको गुरु चादर कह सकते हैं, गुरु पीताम्बर कह सकते हैं। जो चादर आप दिए होंगे उस चादर को अपने ऊपर ओढ़ लें, अपने पूजा स्थान में प्रवेश करें। फिर केवल वीरासन में नहीं तो आप सिद्धासन में, ये दोनों में आसन में आप बैठ जाएं और अपने सामने लकड़ी के बाजोट पर पीला वस्त्र बिछा लें, उस पर अपने गुरुदेव जी का चित्र को स्थापित करें, उनका पंचोपचार पूजन करें। तत्पश्चात गुरु चित्र के सम्मुख एक प्लेट में कुमकुम से बिंदी लगाकर उस पर ज्वालामालिनी यंत्र को स्थापित कर दें। फिर घी का दीपक प्रज्वलित कर कुमकुम, अक्षत, पुष्प इन सभी सामग्रियों से यंत्र का पूजन करें। पूजन के पश्चात हाथ में जल लेकर संकल्प करें और अपना नाम तथा गोत्र का उच्चारण करें। जिस कार्य के लिए साधना कर रहे हैं उसे बोलकर जल जमीन पर छोड़ दें। अब साधक को सबसे पहले ज्वालामालिनी देवी जी का चिंतन एवं ध्यान करना चाहिए। ध्यान मंत्र कौन सा है हम वो आपको बताने वाले हैं, आप उसी मंत्र में ही ध्यान करें। उसके बाद करन्यास और अंगन्यास भी बताएंगे, उनका भी उच्चारण आपको करना होगा। पहले ध्यान को लिख के रख लें।
tara नमो भगवती ज्वालामालिनी तत्परम दिव्यन्ते सर्वभूतान्ते सहारान्ते तुकारिके जातवेद शिवर्णान्ते ज्वलन्ति प्रज्वलन्ति च ज्वलयन्त प्रज्वलन्ते कवचं पादु पावकद्वयम्। अब कर न्यास कैसे करें? ओम नमो अंगुष्ठाभ्यां नमः, भगवती तर्जनीभ्यां स्वाहा, ज्वालामालिनी मध्यमाभ्यां वषट्, गृध्रगण परिवृते अनामिकाभ्यां हुम, हुम फट कनिष्ठिकाभ्यां वषट्, स्वाहा करतल करपुष्टाभ्यां फट। अब अंगन्यास कैसे, अंगन्यास का उच्चारण करें। ओम हृदयाय नमः, भगवती शीर्षे स्वाहा, ज्वालामालिनी शिखाय वषट्, गृदगण परिवृत कवचाय हुम, हुम फट नेत्रत्रयाय वषट्, स्वाहा अस्त्राय फट। अब जब आप इस आप इस अंगन्यास को बोलते रहे हैं, जैसे ओम हृदयाय नमः, हृदय को स्पर्श करें, भगवती शीर्षे स्वाहा, अपने शीर्षे को स्पर्श करें। अब ऐसे आपको इस अंगों को स्पर्श करना होगा। अब ध्यान न्यास संपन्न करने के पश्चात ज्वालामाला से सर्वप्रथम आपके गुरुदेव जब आपने दीक्षा लिया है होगा तो गुरुदेव आपको अपना गुरु मंत्र दिए होंगे, उस गुरु मंत्र का आपको चार माला का जाप अवश्य करना है। तत्पश्चात गुरु मंत्र जाप करने के पश्चात ज्वालामाला से ही जो तीव्र jwalamalini tantra का मंत्र बताने जा रहे हैं उसका पांच माला ही केवल जाप करें, वीरासन में नहीं तो सिद्धासन में। मंत्र ऐसा है, आप लिख के रख लें, उच्चारण में चूक नहीं करें। ओम ज्रम ज्रम ज्वालामालिन्ये फट। मंत्र है ओम ज्रम ज्रम ज्वालामालिन्ये फट, ओम ज्रम ज्रम ज्वालामालिन्ये फट। अब मंत्र जप पूर्ण करने के पश्चात ग्यारह दिन तक उस माला को धारण करके रखें, जो ज्वाला माला आप जिसमें जाप करते हैं उसको धारण करके रखें और उसके पश्चात उस यंत्र एवं माला को किसी नदी अथवा तालाब में विसर्जित कर दें। इस साधना काल में साधक को पूर्ण ब्रह्मचर्य का पालन करना होगा ही, ये अनिवार्य है, तथा भूमि पर ही शयन करना चाहिए तथा श्रद्धापूर्वक इस मंत्र का जाप करने से उस साधक को हर जगह, हर स्थान, हर काम में विजय प्राप्त होता ही है, इसमें कोई संशय नहीं है। ये हम siddh sadhak parivar के तरफ से आप ये कह रहे हैं, जो इसको श्रद्धापूर्वक संपन्न करता है उसको हर क्षेत्र में केवल विजय ही विजय प्राप्त होता है। और इस प्रयोग को संपन्न करने पर इसका तीक्ष्ण प्रभाव इतना आता है, साधक को प्राप्त हो जाता है स्वयं ही। इसके द्वारा शत्रुनाश तो होता ही है, साथ ही साथ साधक की प्रत्येक इच्छा भी पूर्ण होने लग जाता है। और यही नहीं अपितु क्रोध पर भी पूर्ण नियंत्रण प्राप्त करने के लिए भी यह एक श्रेष्ठ साधना है।
अतः इसे प्रत्येक साधक को, गृहस्थ को समय समय पर संपन्न करना ही रहना चाहिए, जिससे कि साधक आने वाली विपत्तियों का सामना निर्भयता के साथ कर सकें और हर अपने जीवन के हर क्षेत्र में सफलतापूर्वक डटे रह सके। आज के लिए इतना ही था। चैनल में हमारा ईमेल आईडी दिया हुआ है, जिनको यह साधना संपन्न करना हो वो हमें ईमेल कर सकते हैं ताकि उनका पूर्ण मार्गदर्शन हम कर सकें। एक बात और भी कह रहे हैं, आपके परिचित में अगर किसी को भी यह साधना की आवश्यकता हो, इसको ज़रूर उन, उनको ज़रूर यह साधना कराएं और हमें संपर्क करवाएं और उनका सहायता करें ताकि वो भी इस साधना का लाभ उठा सके। आज के लिए इतना ही था। चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कर लें ताकि हमारे कहे हुए बातों का, दिए हुए मंत्रों का सम्मान भी बना रहे। आज के लिए इतना ही था। ओम क्रीम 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 ह्रीं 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 हुम हम हम दक्षिणा कालिके क्रीम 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 ह्रीं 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 हुम हम हम स्वाहा। माँ दक्षिणा कालिके नमः। प्रसन्न वरदो भव, प्रसन्न वरदो भव, प्रसन्न वरदो भव। जय siddh sadhak parivar।